तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका साहारा शू प्रतिपल इश्वर आपनी साथे जोई छे गुरुदेव ठागोर के एवाज कोई मनिश्रिये क्यांक एवी मतलब नू लख्यू छे के मानवीनी मानवतानी गरीमा उपर जारे उपरा उपरी वसमा आगात थाए एना जीवननों हीर खमीर तम्माम हैया बढ़ जारे खवाए ने चवाए जाए एना अंतरात्मा डगाए कचलाए दुनाए बुनजाए जतो होए खुल की नारा आब धरती बदू एकाकार थाई गयलू भड़ाए त्यारे आत्मतत्त्वना गंभीर उंडाणों मां सुतेलो मानवात्मा उगडकी उठेचे आने पोतनों तम्माम बढ़ एक जोर करीने तेना देह आत्माने ग्रसी जवा करती कोर विपच्च सामें बंडाई जाई जाई छे एनों तमाम तेज ओजने गवरव एक टीपे आवीने मरणियों मोर्चो लडिकाडवा दसे छे अने अन्ते शत्त्रु दलने जेर करी तमाम विपत्नी सडसतीने पगतले छूटी महा महिमा मै एवो मानव छपूट मुच्च उभो करे छे आवो महा मानव तरीके जनमब्वानी जंकना देवो पन सदा सेवता होई एव शास्त्र पूराणों गाई उच्छा जूट निती वालोंने काँ जने पईसो खावो होई ते बिजा थी दबाई ते टलू सामबढ़िये तो एक परमे हर नी छोडी ने बिजा कोई थी डर्वा दबावनी जरूर न थी दर्मराजा ये एक कजवार साच मा जरी जितला जूटनी सेड़ बेल करी बस हलवे घाटे साचू बुल्या एक लूज पन तेकले थी एमनो रत धर्ती थी वेत उच्छो चालतो तेहेठों पड़ेो एम मानस ने खासियानों खावों पड़े स्वामियानदना शब्दो धर्ती नी आर्ती मा भाच्या तेरे वीस बाविस वश्णों हतो बस त्यार थी पर्मेहर स्वामियानद पर्मेश्वर ने पर्मेहर कहे जे एमने हाजरी अनुभवुचू भाळूचू अत्रतत्र सर्वत्र स्वामियानदने मलवानू भग्यमनो तू पर तेमनों लखान वांचया थी एक वात मनमबंधानी के इश्वर सरण सहज स्पष्ट छे अने एने क्या इशोद्वानी जरूर न थी कारण के परमेश्वर छे तो ते मारा माज छे आवात पाक्की थाई पछी समझाये लू के ओशो जरे आचार ये रजनीश था त्यारे तेओना संबोधन मां ते सव मां भी राजल आत्मन ने पहला नमसकार केम करता हाथा तेर वर्ष्णों होईस जरे पहली वार रजनीश ने राजकोट नी राश्ट्रिय साड़ा मां साम्ड़या मस मोटी आँखो और गचप नाक आत्म विश्वास्ती चलकता आवाज थी आचार ये रजनीशे प्रवचन नो प्रारब करे लो आप सब के अंतर्बन में भी राजमान आत्मन को नमसकार आ संबोधन गमे गये लूँ बन प्रशना छोड़ी गये लूँ कि शूँ इश्वर एज आत्मन और एज मारी अंदर विराजमान चे पछितो भनतर मावेल एक पाठ और एक कवित आए इश्वर विशे नव विचारवानी तक आपेली मने स्मरण छे के मारा पाडोशी गाम टंकारा मूर्भीना महर्शी दयानन सरस्वती विशनो एक पाठ आउतो तेमा वरणवेलू के मंदिल मा रहली भगवानी मूर्तीना दर्शन दयानन जी करता था त्याँ जेक उंदर रो शिवजीना लिंक पर फर्तो भाल्यो अने तेव स्रीना मन मा विचार आवे हो क्या मूर्तीमा जो भगवान होई तो अंदर रहने आरी ते पोताना पर कुदवानी छूट आपे खरा जी आवा उंदर ने न रोकी सके ते भगवान न होई सके आपाट बनवतारे गड मतल था एली इस वरवी से मने बेतालणों मलेला एम अठामन प्रची पहलू भगवान ख्याई मुर्तीमा छूपाई नतो न थित बेठा बिजू भगवान बहु सहज छे के जमने उंदर ने मंदिर मा आवी ने अहीं तेहीं कुदका मर्वनी छूट आपी छे मने त्यारती महर्श्री द्यानन ने प्रश्नक करवानू मन छे के उंदर मा जीव छे तो जीव मा इश्वर छे पछी उंदर ने मंदिर मा जता कोणे शाम आटे रोको जोई ये खेर प्रश्नतो हजू तेना स्थाने छे पन मारी इश्वर विशनी कवायत वधुस पष्ट थाई छे एक कविका हमारा गुजराती सिक्षक श्री अर्विंद भाई धोड़क्या बहु ओत प्रोत थाईने बनावता कवि मिन पियासे निरचना अने तेमा इश्वर नो जब बरू लेख कविता नान्तमा कवि वेधक सवाल करे छे परमेश्वर तो पहलू पुछे कोईनू सुखदुख पूछिऊ तूं गेंगें फेंफें करतां केशो हैं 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 शू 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 कभूत तरो नू कू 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 मारा महाजरा जूर छे पन कोई आब दा इश्वर नोई वड़ो परमिश्वर छे के जेने आपने छेले जवाब आप वो तो पर से तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा डूंडता है तो किसका सहारा झालता है तो किसका सहारा